जिसको हम आजकल कहा रहे है, SD-WAN को, कि MPLS का replacement है, अब MPLS क्या करता है, क्या करता है MPLS? Sir tagging करता है, पहले स्विचिंग होता था, process switching, fast switching, safe, और फिर वाद में MPLS, fast होता है, fast होता है उसे process, CPU पर जो नहीं परता था, उसमें IPv4 के साथ 32 bit का है, MPLS tagging 20 bit का है, okay, fast होता था, ठीक है, fast होता था, that is fine, but MPLS हम यूज करते थे, जिसको हम कहते थे, multi, multiple, label, label switching, actually होता है, हम MPLS link लेते हैं, याद है, हम अपने industry में MPLS link लेते हैं, और उसके बाद हम और क्या करते हैं, MPLS link लेने के बाद, उसको connect करते हैं, अपने device से, purpose क्या है, MPLS link क्यों लेते हैं, MPLS link देखो, अभी sir, कैसा होता है, कि ये customer रेते हैं, service provider रेते हैं, right, अभी same prefix रहा, same prefix, same prefix तो अब एक link पहुचा ने सकता हो, दो दो, ठीक है, तो उसके लिए VRF होता है, तो एक routing table का virtual routing बना देता हो, तो अब virtual routing table बना देता हो sir, एक prefix के लिए, ठीक है, so, देखो, basically, अब SD-WAN का start करते है, कि जो feature अभी तक जिसने दिया, वो है सिर्फ आपका F40 gate, जिसने SD-WAN अभी तक दे रखा अपने module के अंदर, और इसके हर एक module में SD-WAN, मतलब ऐसा नहीं है कि जो lower end के series है, जैसे 30E ले लिया हमने, या फिर आपका 30, 20, 20, जो सबसे छोटा firewall आता है 20F, ठीक है, ऐसा नहीं है कि इन models में lower models में नहीं है, SD-WAN आपके हर एक models में है, all models में available है, ठीक है, SD-WAN का अलग से पूरा feature, feature set आता है, जिसमें आपका interface define करना होता है, performance SLA और rules define करना होता है, चलो वो तो बात की बात है, now, अब SD-WAN को किस तरीके से समझोगे, so basically full form of SD-WAN, 1-1 notepad निकाल लेता हूं, so today topic is SD-WAN, software defined WAN, WAN के तर फुल फॉर्फर्माल है, वाइडरिया नेटवर्क, हाँ, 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 ठीक है, so basically आपका SD-WAN यूज होता है, आपके जो WAN कनेक्टिविटीज है, WAN कनेक्टिविटीज है, let's say ISP-1 है यह, ISP-1 यह आपके firewall पर connected है WAN 1 पर, ठीक है, और ISP-2 यह आपका connected है WAN 2 पर, हाँ, WAN 2 पर, तो basically जो यह WAN areas होते है, WAN network होते है, ISPs के network को, उसको manage करने के लिए use होता है, simple simple word में अगर मैं थोड़ा थोड़ा मोटे मोटे words में बता हूँ, तो एक load balancing का concept होता है, load balancing का, ठीक है, load balancing का, all through अभी तक हम क्या कर रहे थे, हम पहले policy route बना रहे थे, WAN 1 के लिए, ठीक है, WAN 1 के लिए बना रहे थे manually, और फिर WAN 2 के लिए बना रहे थे manually, उसके हम priority set कर रहे थे, कि अगर मेरा traffic यहां से मेरा WAN 1 डाउन हो जाता है, तो traffic फिर WAN 2 पे जाए, ठीक है, WAN 2 पे जाए, यह अभी तक कर रहे थे, हम बदब कर क्या रहे थे, manually कर रहे थे, manually configuration से क्या होता है, आपका resources ज्यादा यूज होता है, CPU utilization यूज होता है, memory यूज होता है, so basically हम SD-WAN के हमारी यह wide SD-WAN, जब आप implement करते हो तो एक interface बन जाता है, एक अलग से एक interface बन जाता है, ठीक है, समझलों कि SD-WAN interface बन गया, और इसके अंदर हम यह दोनो WAN को add कर देते हैं, लेट से अगर दो connection है, तो दो connection को add कर दिया, अब SD-WAN interface में connection आने के बाद, लेट से जब user का traffic आ रहा है, तो अगर मेरा WAN 2 डाउन है, तो कोई problem नहीं है, WAN 1 से traffic निकल जाएगा, आपको कुछ निकरना है, आपको बस enable करना है SD-WAN और interface add करना है, ठीक है? वैसे तो जब manual करते तो वह तब भी तो असी होता है, नहीं, कभी-कभी क्या problem आ जाता है, देखो, manually करने से हो जाता है, वही चीज में कहा रहा हूं कि, manually में भी कभी-कभी problem हो जाता है कि आपको trigger करना पड़ता है traffic, trigger करना पड़ता है, ठीक है? firewall policy, एक policy से दूसरे पर और उसके आख से जब हमारे पास यह feature दे रखा है, feature set यह available है, तो हमें क्यों बनाना, manual configuration, ठीक है? तो यह automatically कर लेता है? यह automatically, तभी मैंने बोला कि थोड़ा-थोड़ा यह इसका load balancing का concept उठाता है, ठीक है? यह load balancer है, servers होते हैं, server 1, server 2, server 3, जब request आती है, तो server 1 को दे दिया, अब server 1 busy होता है, तो load balancer क्या करता है? load balancing automatically server 2 को कर देता है, और इसी बीच में, अगर server 2 मेरा down हो गया, तो जो अगली request आएगी, वो server 3 को दे देगा, ठीक है? तो यह load balance करता है, user को दो ही पता चलता है कि इधर जो यह server रखावाता है, down हो गया, बंद हो गया, तो ऐसे ही आपका SD-WAN में भी होता है, कि एक separate SD-WAN interface create हो जाता है, जब हम वो करेंगे, configuration करेंगे तब दिखाऊंगा, interface configure आपका create हो जाता है, जिसके अंदर हम यह दोनों WAN को यह owner हो गया, ठीक है, और जो customer है, ठीक है, customer आते है, अब आपके under में, आपके under में दो बंदे है, ठीक है, दो employees है, employee 1 और employee 2, अब हुआ क्या, यह दोनों आपके एकदम, same profile के बंदे है, same work करते है, ठीक है, अब एक दिन कोई customer आया, यह customer आ गया, customer आने के बाद यह आपको काम देता है, like you are the owner, आप से contact करता है, और आपने देखा कि अच्छा यह काम तो last time, एक का नाम राहूल ले लो, एक का नाम Samir ले लो, राहूल ने किया था, ठीक है, और राहूल आज अपसेंट है, तो आप customer को यह थोरी बोलोगे, कि आप करके दो, customer को थोरी मालूम होना चाहिए, ऐसे ही होता है, कि अगर मेरा van 1 डाउन हो गया, van 1 और 2 में से कोई एक डाउन हो गया, तो मेरा जो यह user है, user का traffic, उसको impact नहीं पड़ेगा, कि वो van 1 डाउन है, तो नहीं, उसका traffic नहीं जा सकता, automatically van 2 पे जाएगा, समझे लो कि owner है, जिसके अंदर दो बंदे काम कर रहे है, अब वो कैसे manage करेगा, वो SD-WAN के उपर depend होता है, जैसा आप configure करते हैं, अब अगर दोनों ही बंदे, जैसे आपके दोने employees चुट्टी पर है, तब तो फिर कुछ नहीं कर सकते हैं, तब तो कोई solution ही नहीं है, तो ऐस या करें, यहां पर आपका दोनों internet डाउन हो गया, यह भी और यह भी, तब कोई solution ही नहीं है, तब तो बात की बात है, तो SD-WAN ही था, owner कहलो, या फिर manager कहलो, जिसके under में दो बंदे काम करते हैं, हम इंडस्ट्री में क्या करते हैं, हमारे उपर manager होते है, जिनको हम report करते है, अब हम हो गए, उनके लिए WAN, ISP-1 हो गए, ISP-2 हो गए, ठीक है, अगर मैं आज absent हो जाता हूं, तो ऐसा तो है नहीं कि काम pending हो जाता है, यह रुख जाता है, काम IT के अंदर, काम तो होते रहता है, flow निकलते रहता है, कोई और कर रहा होता है, आपके भीयाफ में, तो ऐसे ट्राफिक निकलेगा, बट थोड़ा slow निकलेगा, क्योंकि यह 500 Mbps है, यह 100 Mbps है, 400 Mbps का difference आ रहा है, ठीक है, तो ट्राफिक थोड़ा सा slow move होगा, अब इसके अंदर, एक तो यह आपका दूसरी चीज है, SD-WAN के लिए याद रखना, लोग काफी लोग confused होते है, SD-WAN के लि रखना का एक connection, broadband है, और एक connection, ILL है, तब भी okay है, दोनो connection, ILL है, तब भी fine है, और दोनो connection, broadband है, तब भी fine है, किसी ने पूछ लिया, कि MPLS, SD-WAN में फरक क्या है, बताता हूँ, बताता हूँ, सब बताता हूँ, ठीक है, और से रहा है, अब से लिए लाइन और, ब्राड़बे यह क्या होता है कि आपको डेडिकेटेड जैसे आपने वोला 100 Mbps का मुझे आई लेल लेलना है ठीक है तो आपको वह 100 Mbps ही देगा 100 Mbps ही कनेक्टिविटी देगा जब भी आप स्पीड टेस्ट करो कुछ भी करोगे 100 Mbps डेडिकेटेड आएगा अब ब्राड बेंड में यह चीज नहीं होता ब्राड बेंड में क्या होता है कि वह बोलते हैं कि अप्टू 100 Mbps अप्थू तो यह जो लोग जो टेक्निकल लोग समझ लाते ओं नॉन टैक्निक्दी समझ पाते इस अप्टू होता है Ma eigentlich की 100 अप March कम कुछ भी दे सकता है वो 50 भी दे सकता है 40 भी दे सकता है अगर आप जीयो का broadband लोगे जीयो फाइवर का broadband तो उसमें क्या है उसमें यह लिखते है कि 350 mbps पीड आएगी पर वो क्या लिखते है अब 2350 mbps तो इसमें डेडिकेटिड broadband में speed कभी नहीं रहता है आई इल्ल में आपका क्या रहता है fix IP address रहता है जो पबलीक आईपी होता है वो एक दम fix होता है static public IP कहते है उससे static IP और broadband में आपको अलग से अगर चाहो तो ले रहते हो एल्स यहां पर डैनमी कोई कर leels आते हैं अब जो जो आप लोगोंने घर में वाइफडू का ब्रॉड outta n a hour तो यहां पिर दो चालू होता है तो आप अब siitä भी देखो गे तो जो आई-प के लिए आपको dedicated manager assign होता है जिस company का भी आयलल लेते हो dedicated point of person होता है कि अगर कोई भी problem होता आप इसको directly call कर सकते हो broadband में यह feature निरे broadband को customer care में call करना होता है customer care में call करना होता है यह सारी feature तो broadband भी काफी आ रहा है इसे home broadband होता है जिसको HBB कहते है और CBBB आता है means corporate broadband तो इसमें भी यह कहते है कि हां 100 Mbps तक speed अगर लेते हैं 100 Mbps के लिए तो आप 200 कहते हैं पर नहीं आता है 100 नहीं आता है और ILL में क्या होता है कि 100 बोला तो 100 ही आएगा डाउनलोड अपलोड दोनों 100 आएगा अगर महेंगा रहता है अगर आप 100 Mbps का अगर लेने जाओगे तो कम से कम आपका एरली कॉस्टिंग कम से कम नहीं तो पड़ेगा आपका 6-7 लाग और यह सिब आइसठी पॉर और यह सब आहिए आपको प्राइड मुंबाई पूह्ने में बिदाया था यह एड़ा है और एक किसी जवाने में वड़ा फोन देता था वटबनी देरा और ची ओ टाटा और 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 वना भी लिखी लो वड़ा फोन भी पहले देता था एल अगर कॉंपेटेशन इंटरनेट के लिए तो टाटा और एटल में सबसे जाए अब दूसरी चीज वापस आपके टॉपिक पे और यह जो आपका जो ट्राफिक को मैनेज करता है एसदी वेंट जो ट्राफिक मैनेज करता है यह पूरा ट्राफिक मैनेज करता है रियल टाइम ट्राफिक ऐसा नहीं कि पहले से आ रखा है बतब जो होगा एककम लाइव होगा अचा लाइव अगर फेस्बुक का अब देखो आपने एक रूल बना रहा है एक रूल भी हम है अब क्या हुआ वएन मेरा डाउन हो गया डाउन हो गया अब ट्रैफिक क्या मेरा फिर वैन के अंदर दोनों लेंक है ठीक है तो क्या मेरे ट्रैफिक जाएगा नहीं फिर किसी और लिंक से की रूज आपने वैन बना रखा है तो ऐसा कुछ नहीं है यह पूरा रियल त्राफिक एनलाईज होता है कि अगर मेरा वैंड डाउन हो गया एट तेम टाइम तुरहंट ट्राफिक मेरे दूसरे से मूव हो जाएगा और जैसे आपना रूब बनाया है नहीं बना उसकी को मतलब नहीं नहीं उसका कोई मतलब नहीं है ट्राफिक आपका नहीं रुकेगा रियल टाइम ट्राफिक को यह रियल टाइम इसको कहते है आपका एप्लिकेशन और उसको मैंटेन करना पर्फॉमेंस को मैंटेन करना अगर यहां पर आपको रूली बनाना पड़ता बार बार तो फिर मैं मैंनुवली रूल क्यों ना बना लू ठीक है और इसका तीसरा सबस यह लिंक बन्द हो है even sometimes नेटवक इंगेनियर्स को भी पता नहीं चलता जब तक वो फायर्वल में लोगिन ना करे सब तक उनको भी दीवन में मैंबर तो कभी-कभी पूछ लिया जयाता है के इंट्रवियू में के एस दी वेन मेंबर्स कोन होते हैं तो सिंपल आंसर है आपके वैन कनेक्शन को ही हम मैंबर कहते हैं और ऐस पर धी डॉक्यमेंटेशन ऐसा तो कोई वह नहीं है बट ऐस पर दी डॉक्यमेंटेशन आप 250 255 members add कर सकते हो SD-WAN के इंटरफेस के अंदर 255 समझे रहा बहुत बड़ा अमाउंट हो गया 255 connection किसी भी कंपनी में नहीं होंगे तीन चार पांच connection तक तो मैंने भी देखे हैं बट उस्यादा मैंने नहीं देखे हैं ठीक है सो यह होता है उसके बार by default आपका SD-WAN 40 gate के अंदर disable होता है और SD-WAN कंफिगर करना बहुत ही असान है कोई बड़ी चीज नहीं है तो पहले थोड़ा सा देख लेते कि और क्या-क्या करता है so back to the theory so SD-WAN is a software defined approach defined approach to managing the wide area network okay it allows you to offload internet-bound traffic bound traffic that means what is the internet-bound traffic that means the solutions diverts the data traffic data traffic and route it directly और क्या क्या करता है आपका SD-WAN 3rd point SD-WAN platform create a hybrid network अब ओवियसी वात है hybrid network में क्या होता है hybrid topology आपने देखा होगा कभी कि एक मेरा link डाउन होता है या फिर एक मेरा note डाउन हो गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं पड़ता है hybrid topology आपने कभी देखा है नहीं सब्सक्राइब पढ़ोगे hybrid इस तरीके से दिखता है topology इस तरीके से हर चीज के लिए आपके पास backup रहता है ठीक है अब लेट से अभी तहीं यहां पर कुछ इस तरीके से एक दो करके दिखा रहा है hybrid topology इस तरीके का होता है इसमें क्या होता है अगर मेरा समझ लो कुछ इसमें डाउन भी होता है हर चीज का fail over है अगर traffic मेरा ऐसे उल हो रहरा है ऐसे जा रहा है ऐसे जा रहा है ऐसे जा रहा है है यह यह लिंक डाउन हो ओ गया यह वाला नौड मेरा डाउन हो गया तुर traffic मेरा Corona होने लग जाएगा क्या problem है तो इसी तरीके सा आपका SD-WAN भी करता है आप खुद समझो ना SD-WAN को जब आप दो इंटरफेस एड़ कर रहे हो तो हाइब्रीड ही तो कर रहा है वो हाइब्रेट नेटवर्क क्रियेट कर रहा है अब उसमें आपको क्या ध्यान दखना है जो मैं लिखवा रहा हूं आपको क्या याद रखना है कि SD-WAN के अंदर कभी याद रखना हमेशा वैं के लिंक्स ही एड़ होते है एस्टी वैं इंटरफेस में आल्वेज रिमेंबर वन तिंग कि आप सिब वैं लिंक्स एड़ कर सकते हो लैन वान लैन टू यह कभी इंसाइड का कोई भी नेटवर्क आप अड़ नहीं कर सकते हो SD-WAN के अंदर सिर्फ यह वैं के लिए ही काम करता है वैं के लिए काम करता है और अब कुछ इसके नए वह आ चुक है वर्जन आ चुक है 6.4 जो अभी मतलब पूरे तरीके सा स्टेवल नहीं है बट 6.4 जो वर्जन आ रखा है उसके अंदर आप यह लोग लेकर आ रखे है यह कि आप वीपीएंट टैनल्स को भी आड़ कर सकते हो जब हम वीपीएंट पढ़ेंगे तब हम देखेंगे कि वीपीएंट टैनल्स को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो बट कहीं ना कहीं अगर बात किया जाए तो टैनल भी तो इसी पर चलता है कि वैंट पर ही चलता है तो सिर्फ वैंट के अंदर यह आपका स्टी वैंट डील करता है ठीक है तो वैंट कॉर्परेट वैंट एक्स पॉइंट इट मैंटेनिंग यह झार्प्रम्स अजूर्फर इक्सिर्फर एक्सिर्फ लियर अप्लिकेंट यह झांट कॉर्पर्फा अब ओब्यस्ती वाते मैं क्यों लिख रहूं है पॉइंट के अप्लिकेशन अवेर्नेस है के अंद राउटिंग बताता हूं राउटिंग कैन मेजर और मॉनिटर दी परफॉर्फॉर्मेंस और मॉल्टीपल सर्विसेज कि यह आपका हाइप्लिकेशन अवेर्नेस का पॉइंट तो तिम्पल समझो अगर अगर आप इस तरह की से समझो यह आप हो ठीक है अप्लिकेशन अवेर्नेस यह आपके अंदर दो बन अंदर में दो फटह मोर्न ही अगर का सब्सक्राइब कर आप के कज़िए कहता यह मिरा लैपॉटव्में के सब्सक्राइब उट वार विंडोर विंडो एक नालुम होगी कि तब है अपने टीम safe में जूँ更कु अगर आपको अवेर्नेस ही नहीं होगा विंडोस के बारे में नहीं मालूँ कि लैपटॉप क्या होता है तो आप कर पाओगे मैंच मॉनिटर कर पाओगे आप मॉनिटर नहीं कर पाओगे तो ऐसे ही आपके कि SD-WAN के अंदर एप्लिकेशन अवेर्नेस होना बहुत ज़रूरी है अगर मुझे इसे फेस्बुक का ट्राफिक राउट करना है वैं टू से तो जब यहां पर यहां पर यह कि SD-WAN के पास जब यह फेस्बुक का ट्राफिक पहुंचेगा तो इसके पास जब तक अवेर्नेस नहीं होगा कि फेस्बुक है क्या वाट इस फेस्बुक के बारे में जब तक उसको मालूम नहीं होगा तब तक वह कैसे आगे बहुदेगा तो इसी के लिए कहते है कि आल्म पर क्या कर रहे है आज से 15 अभी साल पहले क्या करते थे क्या करते थे कि हम उसको आइपी के फिरूब हैंडल करते थे ठीक है नाव नेक्स्ट पॉइंट तो स्ज्वन के देफिनेशन के लिए काफी है इतना नाव आ जाता है की बैनेफिट्स अब स्ज्वन का बैनेफिट क्या है एजी तो यूज से पहला बैनेफिट एजी तो यूज ठीक है इस बिस्वन का दूछ inडिट धव तूसरा यूज तूसरा यूजिस इस करीण्व बातान थे थे। फर दूज के जूजिफल थे खी एंति経 बातावी का थेवी करい प्वाफींश छिूसरा ḥूजिएंस तूसरा यूजिस थेफ़िःंस सास, Software as a Service and Public Cloud. इसे सास के ओपा? Software as a Service, यह आपका Cloud का पार्ट होता है, तो उस तरीके से आपका Experience होता है, पूरा, सास में भी यह होता है कि आपका, जैसे, नॉर्मली कोई हम कुछ develop करते हैं, ठीकि कोई product चल रहा है, तो आपको, अब लेज़से WhatsApp यह है, अब WhatsApp का आप माल लो कि वह एक Software as a Service platform पर काम कर रहा है, ठीकिए, जो service प्रोवाइट कर रहा है, अब अगर WhatsApp में भी अगर एक server अधर backend बेंडाउन हो जाते हैं, नहीं पड़ेगा, ठीकिए, उपर से SD-WAN और क्या कर रहा है, reduce the cost, ठीकिए, नाउ, उसके बाद आ जाता है, SD-WAN object, बेसिकली आपके SD-WAN के अंदर तीन object होते हैं, जिसके उपर पूरा 48 SD-WAN काम करता है, तो 48 SD-WAN के तीन object कुन-कुन से हैं, एक तो आगे आपका SD-WAN interface, ठीकिए, और एक आजाता है आपका performance, SLA, service level agreement, ठीकिए, performance SLA, service level agreement, और एक आजाता है आपका SD-WAN rules, पहले अब चलते हैं, हम configuration में तब one by one discuss करते हैं, ठीकिए, तो पहले अभी तक SD-WAN के बारे हैं पड़ा है, तो बस पहले enable करते हैं, अच्छा जी, तो चलो, ठीकिए, एड्में, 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 शो system interface, 160 mil drive पे चलो, वापस आजाएं यहां पे और यहां पे खोलो, 192.168 or year 160, SD-WAN, admin, admin, SD-WAN configuration करने के लिए, आपको कहां जाना है, SD-WAN, यहां पे, network के अंडर, यहां पे अगर आप देखोगे, तो SD-WAN नाम का आपको तीन चीज़े दिखेंगे, SD-WAN, performance SLA और SD-WAN rules, तो object 2, object 3 and object 1, अब होता क्या है, कि आपके जो lower models होते हैं, ऐसे बात नहीं है, कि SD-WAN नहीं है, बट कभी-कभी यहां पे SD-WAN दिखते नहीं है, वो by default, जो lower models होते हैं, उसमें कभी-कभी disabled रहते हैं, तो back-ends है कि disabled है, तो कैसे enable करोगे, settings में जाके, तो किस तरीके से, यह लेट से, चलो, पहले वैसा environment create करते हैं, यह जब मैं, मतलब initial stage पे था, अपने 48 किसमें, तब मैंने एक बार मुझे यह problem होती, और ऐसी कोई problem नहीं है, बट हाँ, हो गई जी, क्या हुआ कि, मैं बहुत चोटा firewall configure कर रहा था, 20D आता था, उस टेंपे, 20C, बहुत चोटा, तो end of life हो चुका है, तो हुआ कि, मैं सब कुछ करने गया, और मैंने यहाँ पे network में गया, और network में आया, और मैंने देखा, यहां नहीं है, तो I think so, I was thinking कि, यहर नहीं होगा, इसके अंदर SD-WAN नहीं होगा, बट ऐसी बात नहीं है, कि आपका SD-WAN नहीं है, फिर मैंने documentation में दिखा, दिखा या, तो S पर्दी 20EC SD-WAN दिखा रहा था, तो अगर ऐसे scenario में आप लोग future of अस्ते हो, तो आप क्या करोगे, सिस्टम में जाके, कुछ नहीं करना है, सिंपल यह एक option आता है, feature visibility, feature visibility, यह रहा, feature visibility में जाओ, और यहां पर जाने के बाद, क्या करना है, आपको यहां पर आपको सर्च करना है, SD-WAN interface, इसको enable कर दो, और उसका लावाद सिफ SD-WAN की बात नहीं है, अगर आपको कोई और feature भी चाहिए, लेट से anti-spam filter, web application filter, ठीक है, आप चाहते हो कि IPv6 भी को आपको configure करना है, तो by default यह disabled होता है, आप चाहते हो VPN disable करता हूँ, मुझे VPN की कोई need नहीं है, आप वो कर सकते हो, आप यहां से कोई भी feature को enable, disable कर सकते हो, यहां से अगर enable करोगे, तो तुरंट आपका यहां, इन sections में आपको reflect हो जाएगा, हो जाएगा, इसमें DMZ नहीं दिख रहा है, क्या, आप में DMZ नहीं दिख रहा है, DMZ बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं इसमें दीख नहीं रहा है, तो किसे enable करोगे था, नहीं नहीं देखो, DMZ इंटरफेस बनाना पड़ता है, यहां पर वो पोर्ट के लिस्ट में आ जाता है, DMZ, तो चलो, अब SD-WAN कन्फिगर करते है, अच्छा, बिफोर स्टार्टिंग जे, SD-WAN यहां पर कितने पोर्ट दिख रहे हैं आपको, अब हम अच्छा, एक चीज़ और, एक चीज़ और, अभी के लिए बस एक टेंपरोरी में पॉलिसी बना रहा हूं, आपको, क्योंकि वह डाउट क्लियर करना है, कि आपको SD-WAN इंप्लिमेंट कप करना है, लोग क्या करते हैं, अब इसको इनेबल कर दिया, अब लेट से मैंने क्या किया, मेरे पास एक इंटरनेट कनेक्शन था, उसके लिए मैंने एक पॉलिसी बना दी, कि मेरा जो लैन का ट्राफिक है, वो किसे आएगा, इस इंटरनेट, पॉर्ट वन से जाएगा, राउटिंग में हमने राउटिंग में क्या बताया था, दुकान का एड्रेस दिया था, यह भाई आपको उस एड्रेस पर जाना है, अब हम क्या कर रहे हैं, अब आप रास्ता बता रहें अपने फ्रेंड को, तो वैसे यह आप अपने फ्रेंड को यहां से बोल रहे हैं, और यह रापोर्ट वन से तुझे बाहर जाना है, यह रास्ता बता दिया आपने, ठीक है, लट से आपके फ्रेंड को मेरे घर आना है, तो आपने मेरे घर का एड्रेस बताया है, राउटिंग के अंदर, तो अब हम पॉलेसी बाद में पढ़ेंगे डिटेल में, तो मैंने क्या किया, अब यह बनाया, अब मेरा ISP2 है, तो ISP2 के लिए भी एक और पॉलेसी बनानी पड़ेगी, आपको अब हर चीज, अगर आप SD1 इंप्लिमेंट नहीं करते हो, तो आपको जो ISP1 के लिए रूल बनाओगे, वोई ISP2 के लिए बनाना पड़ेगा, प्रॉब्लम है, सबस्यादा प्रॉब्लम थे, इसके है, मैमोरी एंड पर्फॉर्मेंस, और यही सारी चीजा हमें लेके चलनी होती है, सिर्फ कन्फरिकेशन से इंजीनियर नहीं बनते हैं, हमें यह सारी चीजे भी ध्य पर्फॉर्मेंस, फ्रोपोर्ट, ज्यादा लोड अगर किसी डिवाइस पर दो गए तो डिवाइस डाउन हो जाता है, काम नहीं करेगा, प्रॉब्लम है भाई, चलो, इसी का प्रॉब्लम सॉलिशन दिया था, SD1 ने क्या आप ऐसा करो, आपको दो अलग अलग सेपरेट जिसको हम मेंबर कहेंगे, SD1 मेंबर कहते है, मेंबर स्वान, मेंबर स्टू, अब देखो, अब रियल वल्ड में प्रॉब्लम क्या आता है, आप लोगों ने क्या किया, लेट से फायर बोल बनाया, पूरा कंफ्रीकर करके आपने डिप्लॉई कर दिया, अगर मैं यहाँ पे अब माइनस टी, रिप्लाई आ रहा है, मेरा नेट चल रहा है, अब अभिशेक ने कन्फिगर कर दिया, फायर बॉल लाइफ कर दिया, राउटिंग कर दिया, डियस्टीप सर्वर डाल दिया, लैन, वैन, मैन, सब कुछ कन्फिगर कर दिया, ठीक है, टेस्टिंग भी हो कर दिया, मेरी बात ध्यान से सुनना, आपने फायर बॉल लाइफ कर दिया, अभिशेक ने ओला, अच्छा-च्छा, ठीक है, मैं इंटरफेस में एड कर देते हैं, अपना वैन वन को, और अभी तो एक पॉलेसी है, वैन वन के लिए एक पॉलेसी है, अबर प्रोडक्शन मे यहां पर VPN भी टेनल चल रहे होते हैं, यहां टेनल भी कनेक्टेड रहते हैं, अब टेनल आपके किस पर काम करते हैं, वैन इंटरफेस पर, इस पर ही काम करते हैं, तो अब मैं आ जाता हूँ, चलो, सब कुछ आपने लाइफ कर दिया, फायर बॉल, और एकदम सेट कर दिया फायर बॉल, और आप जा रहे हो, दुवारा SD-WAN कन्फिगर करने, जब SD-WAN कन्फिगर करने गया है, और इनेबल किया, यहां पर आपने क्या किया, सेलेक्ट क्या पूछ रहा है, SD-WAN इंटरफेस मेंबर, विच इस फर्स्ट अब्जेक्ट, यहां पर मैंने अड़ करने गया, यह क्लिक का बटन दा और इंटरफेस पर क्लिक किया, अब यहां पर क्या प्रॉब्लम आई, देखो, इस पी का लिंक है, वो आपको कहीं दिख रहे है, पोर्ट वन, सब पोर्ट खरी से स्टार्ट हो रहा है, क्यों नहीं दिख रहा है, दिखना चाहिए, है तो फायरवॉल भी, ठीक है, अब यही चीज़ आपको न सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है, कि इन फ्यूचर आप टिगेट पर काम करते हो, तो SD-WAN हमेशा सबसे पहले configure किया करो, before applying any rules, policy, configuration, आप सबसे पहले उठा के दोनों WAN इंटरफेस को, क्योंकि देखो, सीधा clear concept की सिर्व SD-WAN के अंदर WAN इंटरफेस काम करते हैं, WAN 1, WAN 2, WAN इंटरफेस काम करते हैं, और अगर dedicated आगे, जैसे आप पोर्ट 5 पर पोर्ट 6 पर आप कोई थर्ड WAN connectivity लेते हो, थर्ड WAN connectivity लेते हैं, तो वो काम करेंगे, यह तीन WAN, बात समझ रहे हो ना, तो हमने क्या किया, अब यहां पर क्यों नहीं आ रहा, पोर्ट 1 क्यों नहीं आ रहा, reason इसके पीछे, कि अगर कोई भी WAN port किसी policy, या फ अगर इन सब में use हो रहा है, तो वो आपको यहां पर reflect नहीं होगा, SD WAN में add करने के लिए, आपके जिस WAN interface को add करना है, वो totally free होना चाहिए, किसी भी rule policy में add नहीं होना चाहिए, अब rule policy में add क्यों नहीं हो रहा, reason यहीं है, कि वो तो already एक rule बना रखा है, land का traffic WAN 1 से जा रह इस नाम का interface बन जाता है, SD WAN interface, अब उसके अंदर आप member add कर रहे होते हैं, तो rule तो अब यहीं चीज़ आपको जहान रखना है, लोग क्या करते हैं, जल्दी जल्दी से सब कुछ configuration करके policy policy बना देते हैं, अब फिर अब देखो, अब कितनी बड़ी problem होई, अब जहां जहां पर when one आपने लगा रखा है, वो आपको delete करना पड़ेगा, आपको तुबारा downtime लेना पड़ेगा, तुबारा downtime लेना पड़ेगा, और यहां पर आपके efficiency को उस तरीके से company accept नहीं करेगी, क्योंकि being a IT worker, or being a IT security engineer administrator, यह आपके responsibility होती है, कि downtime कम से कम मिले, अब आज के time में आप देखो, covid का time चल रहा है, 60 नहीं तो at least 40 परसेंट लोग work from home कर रहे है, अब आप downtime कैसा ले सकते हो, ठीक है, SD-WAN में जाके, enable पर click करो, SD-WAN interface member पर click करो, और अब देखो, आगे मेरा, when आगया, मेरा when आड़ कर दिया, ठेक है, gateway यहाँ पर ISP का gateway डाल सकते हो, कि ISP का जो next हो आ रखा, वो डाल सकते हो, else यहाँ पर zero भी production में लोग डालते है, क्योंकि आपने static route में अल्डेडी gateway डाल दिया है, अब यहाँ पर जाओ, एक और add करना है, किस पर था हमारा दूसरा वाला, port 5 पर, port 5 पर add कर दो, add कर दिया हो, और आपने apply कर दिया, अब अगर आपको SD-WAN uses देखना है, कि मेरे port 1 पर कितना चल रहा है, port 5 पर कितना चल रहा था, आप bandwidth देख सकते हो, bandwidth वाइस भी देख सकते हो, कितनी utilization हो रहा है, क्योंकि मैंने आपको एक word यूज किया था, real time performance, real time performance, तो यह देखो, real time पर दिखा रहा है, कि मेरे port यह कुण सा है, port 1 के उपर मेरा downstream 120 kbps चल रहा है, और port 5 पर 255 bpps, मतलब bits per second, और upload कुछ नहीं चल रहा है, सिफ downloading चल रहा है, मतलब मैं traffic भेज रहा हूं, आ कुछ नहीं रहा, ठेक है, traffic retrieve कर रहा हूं, भेज कुछ नहीं रहा, sorry, और यहां फिर आप साथ है, volume से देखना, कि कितने exact कैसे मालूम चलेगा, जैसे यहां पर दिखा रहा है, port 1 का utilization 70 mb, 70 mb तक का utilization हो रहा है, current, live एक दम, यह live चल रहा है, थोड़ी थोड़ी देर पर value आपकी change होते रहेगी, अभी मैंने यहां पर ping लगा रहा है, ना, ping को बं कर देते हैं, अब वो policy delete कर दिए, तो RTO आने लग गया अभी, ठीक है, आप चाहते है, session कि कितने number of sessions चल रहे है, आप उस पर भी ISD1 को देख सकते हो, port 1 पर आपको से भी एक ही session चल रहा है, अभी तक, और हमने apply कर दिया, apply करने का अब वापस आप आज़ें, अगर आप यह तरीके से बनाना है, अब आपको दो ISP के लिए अलग-अलग, हमें पहले अलग-अलग rule बनाना पड़ रहा था, यह problem में डाल रहा था हमें, यह conflict न मार दे, इस point को अभी ignore करना, अभी सिर्फ यह सौझ लो कि दो ISP है हमारे पास, अभी क्या करना, अब हमें rule बनाना है, security policy में, IPV for policy, create new, एक है, हमने दे दिया, internet के लिए अपने रूल बनाया है, towards internet, incoming traffic मेरा land से आएगा, traffic कहा जाएगा, अब, when पे जाएगा, तो when के लिए अब यहां पर when तो दिखा नहीं रहा, when one, when two तो दिखा नहीं रहा, क्योंकि हमने SD-WAN में डाल दिया, अगर SD-WAN पे क्लि default आपका enable रहता है, और members लिखा रहा, port 1 and port 5, a load balancing algorithm आपका, क्या चल रहा है, source IP, ठेक है, destination, अब, अब, यहां पे, अब, आपका rule बना, अब, all through, अगर SD-WAN नहीं रहता, जिस fireball के अंदर, SD-WAN नहीं रहता है, let's say, आपका, यह Sophos office में SD-WAN नहीं आता है, all through, और कोई feature है, feature set है वहाँ पे, that is different, बट अगर वहाँ पे SD-WAN नहीं है था, आपको वहाँ पे दो rule बनाना पड़ेगा, अब, यहाँ पर एक काम बन गया, अब मेरा अगर एक ISP डाउन भी है, अब देखो, यहाँ पर अगर मैं दुबारा आ जाओं, और यहाँ पर पिंग लगाओं दुबारा अब के लिए, आपको प्रोडक्शन में ऐसा SD-WAN आड़ नहीं करने है, यह सिर्व लैप परपस के लिए मैंने अड़ किया है, ठीक है, इंटरफेस का कन्फिक्ट किया है, वरना वो कन्फिक्ट मार रहा है, तो, यहाँ आजो, यहाँ मेरा पिंग आ रहा है, ठीक है, और ISP यहाँ पर डिसेबल कर रखा है, एक ISP पोर्ट फाइबल मैं ने डिसेबल कर रखा है, अगर मैं इसको इनेबल कर देता हूँ, दुबारा मैं जाता हूँ, और वापस आ जाओ, अभी मेरा चल रहा है, तो, मेरा एक ISP अगे डाउन हो भी जाता है, तो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो, यह आपका real load balancing कर रहा है, traffic आपका दूसरे उससे जाने दे रहा है, ठेक है, तो, यह तो हो गया, आपका SD-WAN आपने add कर दिया, इसके अंदर enable कर दिया, आप समझ गे न, SD-WAN आपको कब add करना है, before configuring any WAN rule, WAN के लिए अगर कोई rule बना दिया आपने, तब आप SD add कर सकते हो, उसका कोई भी shortcut नहीं है, simple solution यह है, कि आपको delete करना पड़ेगा, existing rules और VPN को, तब जाके आप add कर सकते हो, लोग पूछते हैं, सर कोई तो उसका shortcut होगा, so there is no shortcut, so, अब थोरा theory part देखो, they also known as, किस नाम समझानते हैं, इनको, members के नाम से, SD-WAN interfaces को members के नाम से, जानते SD-WAN interfaces are the ports and interfaces that are used to run traffic, to run traffic, ठेक है, as per the documentation के साफसे मैं लिखवाता हूँ यह, कि 255 members, up to 255 members, आप add कर सकते हो, interfaces add कर सकते हो, can be configured, ठीक है, now, the second object is performance SLA, performance SLA, what is SLA, service provider agreement, service provider agreement, सर, अगर हम समझे हो, कोई service lower LTC से, हाँ, चलो, explain करो, क्या होता है SLA, क्योंकि यह आपके, हम लोगों की profile ने बहुत ज़रूरी होता है, SLA, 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 what is SLA, सर, कमड़ी की तरफ से agreement होता है, सर, कि आगर हम मैं समझो, मैं कोई agreement करा है, कि लेट से, क्या कमिट कर रहा हूं कि मैंने कमिट किया, अच्छा, जब हम कोई नया connection लेने जाते हैं, तो ऐसा ISP कहता है ना, कि सर, 98% हम SLA दे रहे हैं, मतलब 100 में से 2% ही होगा कि हमारा internet डाउन होगा, वरना डाउन होगा, और SLA भी आपको मिलता सिर्फ ILL के अंदर, नहीं, broadband में कोई SLA नहीं दा, तो corporate broadband में शायद दे दे, बट नहीं, अभी तक तो नहीं आया मेरे experience में, मेरे knowledge में भी नहीं है, तो होता क्या है कि SLA breach करना होता है, तो आपने notice किया कि पूरे महीने में आपका net काफी डाउन रहा है, उसके report कैसे दोगे, आप ISP को आपने वोला, ISP ने अपनी site से check क्या, अब आप evidence तो आपको देना है user को, तो वो सारी चीज़े आप चाहो, तो आपको manually करने के ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे performance SLA implement कर सकते हो, अपने SD-WAN interfaces, sorry SD-WAN members के लिए, अब मैं use करूँगा हर जगा पे SD-WAN members, तो समझ लेना कि मैं WAN connectivity की बाद कर रहा हूँ, अब होता है क्या performance SLA में, इसमें basically health check किया जाता है, और एक और example देता हूँ इसका, to the monitor, members, interfaces, link quality, and detect the link failure, second point, as the WAN rules, to select the preferred member interfaces, for forwarding the traffic, अब let's say, इसका एक और example किस तरीके से समझो, इसमें एक तो हो गया, चलो WAN के लिए, अब आपका कुछ सेनारियो इस तरीके से समझो, कि कहां गया, कहां गया, कहां गया, कहां गया, इस तरीके से समझो, कि आपके cloud पे AWS पे कोई server hosted है, AWS पे hosted है, ठीक है, और user आपको complain, यहां पे यह user बैठावा है, यह complain कर रहा है कि याई, इससे ना, मैं reachability नहीं हो, और पार बार मेरा disconnection हो जा रहा है, AWS पे इसको कोई website, web server hosted है, और मैं उसको access नहीं कर पा रहा हूं, ठीक है, बार बार disconnectivity हो रही है, आपने check किया कि यार, ऐसा कैसे हो सकते है, disconnectivity होनी नीचे, तो आप यह भी आप rule बना सकते हो, SD-WAN के अंदर कि वो particular थोड़े थोड़े टाइम पे आपका firewall, आपका SD-WAN, AWS server पे message एक धेशतर है, जिसको हम कहते है, heartbeat message, heartbeat message, heartbeat message कुछ frequently time seconds पे जाते रहता है, और फिर आपका जितना failure होता है, packet loss मतलब failure हुआ, या फिर जितना retransmission हुआ, वो सारा कुछ आपका यहां पे लिखा आ जाता है, SD-WAN के अंदर आ जाता है, अप कैसे होता है implement, यह देखो, so implementation करने के लिए बहुत easy है, आपको जाना सीधा है performance, SLA में by default यहां पर कोई rule नहीं है, तो सबसे पहले जो as पर दीख दम default चलता है, आप चाहरे हो Google DNS का, server क्या होता है, Google DNS का 8.8.8, और आप चाहता हो participant किसको करवाना चाहता हो, आप चाहता किसी particular एक को भी करवा सकते हो, दो को भी करवा सकते हो, तो best practice होता है दोनो, SLA targets, तो यहां पर आप threshold value, jitter, minimum 5 seconds पर और कितना packet loss वो हो, ठीक है, तो by default 5 seconds, 5 milliseconds रहता है latency का, इससे ज्यादा अगर आएगा, तो इसको packet loss considered कर लिया जाएगा, ठीक है, अब कितने interval पर चेक करें, अब ये Google DNS इसको कब तक पिंक करें, हर 2 seconds पर, ठीक है, और अगर 5 seconds तक, यहां पर देखो, क्या है failure before, inactive, मतलब number of time, अगर 5 RTO आ जाते है एक बाद, तो उसको, वो inactive declare कर देगा, और ट्राफिक आपका दूसरे उससे move होने लग जाएगा, अब यहां पर देखो, अब यहां पर सब कोशन मांगा रहा है, अगर मैं आप पर पर्फॉर्मेस ऐसे पर रिफ्रेश करूं, तो देखो, क्या आ रहा है, यहां पर दिखा रहा है, पैकेट लॉस पोर्ट 5 से 100% हो अब लेट से अगर मैंने ISP को कंप्लेइन किया कि यार देखो, मेरा यहां पर यह पर प्रॉब्लम आ रही है, अब मेरे इसमें आरत हो बोलेगा, नहीं सर आपका तो हमारी साइट से तो सही है, कनेक्टिविटी, ठीक है, ऐसा होई नहीं सकता कि पैकेट लॉस हो रहा है, त अगर किसी सर्वर के लिए बनाना है, लेट से, मैंने बनाए दिया, AWS के लिए बना लिया, और STTP भी आप डाल सकते हो, नहीं ता पिंग, उस पर्टिकुलर सर्वर का IP अड्रेस, चलो, क्या बनाते हैं, किसी भी सर्वर का ले लो, यार, CMD लेके, NSLOOKUP करो, and let's look up www.asg-tax-solutions, चलो, asg-tax-solutions की साइड है, यह user access नहीं कर पा रहें, मतलब क्या हो रहा है, कि user आपको complain कर रहें, कि यह frequently disconnect हो रहा है, packet loss जादा आ रहा है, latency बहुत जादा आ रही है, तो आप क्या करोगे यहां पे, simple, आप कुछ भी नाम डाल दो, asg लिख दो, ping लगा चाहते हो, ping लगा दो, participant आप चाहते हो, कि सिर्फ मैं, when one पे, when one पे, when one पे, when one पे साइट चलती है, when one पे चलती है, क्योंकि कुछ वेबसाइट्स आपके IT में ऐसे होती है, जो particularly IT-based होती है, मतलब वो dedicated किसी एकी ISP से चल रही होती है, यह हो गया, और मैंने आप पे लिख चाहिए कि failure अगर है, तो 5 सेकंड के बाद 5 आटे के बाद उसको इनक्टिव शो कर दे, और restore दा लिंक आफटर 5 सेकंड के लिए, फिर आफ्टर 5 सेकंड के बाद उसको दुबारा वो ट्राय करे, एक्टिव करने के लिए, और नहीं हुआ, तो फिर दुबारा से किसे टंशन होगे नाम से डालए और अच्छीतेक्स कोलिशन डॉटकॉम हाँ नाम सभी पोस्तों अच्छीतेक्स कोलिशन डॉटकॉम यहां पर एक मुनेट इससे लगाते है www.asg-tech-solution क्योंकि हमने उस यहां पर वेबसाइट हमारी होस्टेट है अमने पिंग डिसेबल कर रहा है में इसलिए आपका फेलियर आ रहा है तो टेक्स डॉट कॉम हां जी अब आगया सही हो गया अब चाहो तो www.asg-tech-solution.com तो अब देखो आगर मुझे चेक करना है कि इस पर मेरे इस वेबसाइट पर कितने लेटेंसी आ रही है तो लेटेंसी भी चेक कर सकता हो बट मेरा पैकेट लॉस नहीं हो रहा है मतलब यह वेबसाइट मेरी रीचेवल है ठीक है बट अगर यहां पर तो इस तरीके से आपके रूल बन गए यहां से आप रियल टाइम मोनेटरिंग कर सकते हो कि लिएसे अब मेरे एस जी की वेबसाइट पर कितनी लेटेंसी आ रही है आपको पिंग करके यूजर के सिस्टम से करने की कोई ज़रत नहीं सब्सक्राइब कोई प्रॉब्लम नहीं 94 एक्सेप्टेबल होता है अगर यहीं लेटेंसी पांसो चेसो एमस आती तब एक्सेप्टेबल नहीं होता है तब आपकी वेबसाइट स्लो चलती पैकेट लॉस मेरा 3% हुआ है एक्सेप्टेवल है क्योंकि आपका यह कोई बाइब अगर आपका लॉस हो रहा है डेली वेसिस पर ठीक है या फिर एक्टम करेंट्ली आपने इंग रिखा इतना पैकेट लॉस हो रहा है तब आपको आपको आइसपी से कॉंटेक्ट करना होता है कि भाई कुस तो प्रॉब्लम है तो यहाँ पे आप रूल्स बना सकते ठीक है किसी से related पर रूल बना सकते हो अगर आपको कोई और एक ऐसा server है जो आपके ही कहीं और AWS cloud यह कहीं पर hosted आप उससे related बना सकते हो अगर वहां पर पिंग नेबल कर रहा है तो आप पिंग कर सकते हो एल्स आप कर सकते हो अपर ह prix अजी तिपिश कर सकते हो ह आपको यहां पर पूरा यू अरयल डालना पड़ेगा वर फोगी चली कोई ठोले कोई प्रॉबिम नहीं है ठीक है नाव घ्राड वान िजिसके लिए में सबस्चाहथ बात करता हूं आप पुप्स, मैंने क्या किया, कुछ दिलीट किया चाहिए, पर्फॉमेंस असल ले, चलो हां, अचाहिए, यहां कर लो, पर्फॉमेंस असल ले, Now, the third one is, SDVN rules, अब rules होते क्या है, So, rules are used to control the path selection, जो आभी तक हम बात कर रहे थे न, कि मुझे particular किसी traffic को, हम क्यों वो चीज पॉलिसी राउट में नहीं कर पा रहे था और क्यों यहां पर हो रहा है, अब देखो, traffic can be dynamically sent to the best link, और यूज राउट, specific route, specific route, तो यहां पर आपको if you want, लिखो, example की तोर पर लिखो, you can move entire domain traffic from any ISP, ठीक है, अब policy route में भी आपका होगा कि sir, policy route में भी थाम यह चीज कर सकते थे, ऐसी कोई problem नहीं थी, policy route में आपको यह चीज तो सिखाया था, क्या सिखाया था, कि अगर मुझे gmail का traffic, मुव करना है यहां पर gmail.com का था traffic, अगर मुव करना है तो मुझे policy route बनाना है ठीक है, बट बट अब let's say, SD1 rule में आ जाओ, एक create करो पहले, नाम डालो, application के नाम से, source address मेरा, all, destination services मेरा ISP रहे, हाँ जी नहीं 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 डेस्टिनेशन सर्विस, अब let's say मैंने आपको क्या टास्क दिया, क्यार मुझे AWS का, Azure web service या फिर Amazon का जितना भी traffic है, वो particularly किसी एक website से, किसी एक उससे move हो, किसी एक लिंक से move हो जाए, तो Amazon अगर मैं search करता हूं, तब यहां देखो क्या है, यहां पर कितना easy है, आपको बस select करना है, और वहां क्या करना पड़ता है, इन सबको पहले NS look up करना होता है, इन सबका object बनाना पड़ता आपको, FQDN बनाना पड़ता है, याद है, अब यहां पर यह गिनो, कितने हुए, 1234567891011121314, 14, 14 destination पे आप क्या चाहते हो, कि minimum SLA जिस भी link का रहे, जिस भी interface का minimum SLA हो, ट्रैफिक उससे move हो जाए, ऑब्यसी बात है, जिसका minimum SLA किसका होगा, जिसका packet loss कम होगा, और हमने कर दिया, और required SLA target, एक आपको SLA target बनाना पड़ता है, वही जैसे कि जिस पे वह कुछ-कुछ टाइम पे ping करता रहे, particular कुछ-कुछ टाइम पे वह भेजता रहे, Google DNS हम default बनाते हैं, ताकि वह इंटरनेट पर चलता है, और अब देखो, चीजे यही समझाने वाली थी, 15 ट्राफिक है, 15 डेस्टिनेशन पर जाने के लिए कितना रूल बनाना पड़ा है, एक बनाना पड़ा, पॉलिसी रूट में 15 डेस्टिनेशन पर जाना पड़ता तो कितने रूल बनते हैं, 15, 15, समझे, प्रायर्टी भी देता है, प्रायर्टी देनी बढ़ती, प्रायर्टी देनी बढ़ती, चलो, एक और बनाके देखते हैं, let's say, Microsoft, source address, मेरा कोई भी हो, land के साइट का ट्राफिक, इंटरनेट सर्विसेज मेरी, कौन-कौन से होनी चे, अप्लिकेशन अवेर्नेस ही त्यों है, यह अप्लिकेशन ही अवेर्नेस है, तो आप यहां से, Microsoft के जो जो वेबसाइट से Office 365, other, pop, Skype, RMTP, SMTP, SSNM, SSH, Outlook, Outlook का जो ट्राफिक होता है, वेब का ट्राफिक, वो सब, आप कहा जाते हो कहां से हो, best quality या फिर minimum SL, अगर best quality है, तो इन दोनों में सबसे ज़्यादा जो सही चल रहा होगा, उसके उपर चलेगा, तो best quality में आपको क्या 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 define करना होता है, एक तो measured SLA define करना होता है, quality किस basis पे चेक करें, सोना खरीदते हो, तो किस basis पे चेक करें, quality भी तो एक काम होता है, best quality कैसे मानुशलेगा, तो अगर आप चाते हो, latency, quality criteria आपको define करना पड़ेगा, best quality में, जिसकी latency कम हो, उससे traffic चला जाए, जिसकी latency कम हो, जिटर कम हो, उससे traffic चला जाए, आप चाते हो नहीं, जिसका packet loss, जिस link का सबसे कम packet loss हो, traffic उससे move हो, तो नॉर्मल यह production में क्या यूज करते है, हम यूज करते है, packet loss, latency, और bandwidth, जिसका bandwidth अच्छा है, और, downstream, downloading, uploading, custom, तो यहाँ पे packet loss, bandwidth और latency पे हम काम करते हैं, अगर, यहाँ पे अगर मैं एक यह link अटा जाता हूं, मैं चाहता हूं नहीं, dedicated मेरा port 1C traffic जाए, तब आपको यहाँ पे, best quality define करने की जरुत नहीं पड़ेगी, best quality, देखो, simple चीज है, जब किसी चीज की quality चेक करनी होती है, तो जब तक वह product दो नहीं होगा, तब कैसे मानु चलेगा कि कून सा best है, laptop लेने जाते हो, तो एक Dell का सामने रहेगा, और एक HP का रहेगा, तब ही तो मानु चलेगा इन दोने में best कून सा है, अगर सब Dell कर रहेगा, तो क्या मानु चलेगा, कि यह best है नहीं है, तो अगर यहां पे आप, एक और interface जब तक add नहीं करोगे, तब तक आप best quality चेक नहीं कर सकते हो, सिर्फ best quality और यह लिखने का भी कोई sense बनता नहीं है, तो आपको अगर आप चाहो, तो हम लोग क्या करते प्रोडक्शन में, दोनों interface add करते, अब हम चाहते है best quality किसका, हम चाहते है कि latency, जिस link की latency कम हो, उस पे चाहे, हमने यह okay कर दिया, और चाहन क्या नहीं है, उसके बादी में, मिनिमम कॉलिटी में हमने इसमें किया था ना, minimum quality SLA, कि जिसका सबसे कम packet loss हो, SLA होता क्या वही, जिसका सबसे कम packet loss हो उससे चला जाए, तो यहां पे आपको बस एक ही quality यहां पे select किया गया, मतलब laptop लेने गए, Dell का है, और HP का है, आपको बोला गाए, बस कोई आप एक quality देख सकता है, तो आपने देखा इसमें SSD हैं, इसमें नहीं हैं, तो मैंने Dell का prefer कर लिया, best quality में क्या हुआ, कि आप 4-5 चीज़े देखोगे, SSD, hard disk, RAM, system, तो ऐसी इन दोनों में match करोगे, 4-5 qualities, जो quality सबसे अच्छी हुआ, जिसका quality सबसे अच्छी configuration हुआ, budget की कोई issue नहीं है, आपने HP recommend कर लिया, चलो भाई HP ले ले लेते हैं, ठीक है, तो यह अब यहाँ पे क्या, अगर आप देख रहोगे, तो इनको drag and drop आप कर सकते हो, तो इनको drag and drop उपर ही करो तो कोई problem नहीं है, इसमें कोई problem नहीं है, अब यहाँ पर यही चीज मैं समझाना चाह रहा हूं, कि अगर policy route में आगर आपको Microsoft का ही सिर्फ traffic को route करना होता, तो यहाँ पर भी देखो 15-16 signatures है, यह तो सिर्फ यहाँ पर है क्योंकि यह आपका lab का firewall है, real firewall में देखो कितने होते हैं, Microsoft के दिखने चाहिए, तो अब यहाँ पर आजा, login, read and write, ठीक है, अगर यहाँ पर देखो, real firewall में कितने rules होते हैं, अब SD1 rules में गए हैं, तो हम कितने rules बना के रखते हैं, हमने SharePoint के लिए बना रखा है, Bright Cloud के लिए बना रखा है, इंटरनेट के लिए भी बना रखा है, VC के लिए बना रखा है, जैसे SharePoint है, यहाँ पर लगसे, SharePoint के तो limited है, अगर मुझे कुछ और add करना है, सिर्फ देखो, यहाँ पर देखो कितने हैं, यह देखो, 412 internet services है, अगर मैं SharePoint ही सर्च करता हूं, यहाँ पर अगर सर्च करता हूं, क्या सर्च करूं, देखो, यहाँ पर कितने हैं, 2146 firewall application थे, अगर सिर्फ माइक्रोसोफ्ट में सर्च करता हूं, Microsoft, यह देखो, Microsoft के इतने application से, जहाँ पर Microsoft यूज़ हो रहा, Teams आ गया, आपका Microsoft login हो गया, Skype हो गया, यह सब होती है, इसमें तो आपका firmware कुन सा डल होगा है, यह लाइक firewall है, जिसमें, इसमें 6.0.12 डल चुका है, तो 6.0.12 में आपका यहां पर एक application के लिए अलग से वो दे दिया है, बाकि आप यहां से यह फीचर आप यहां से भी उज़ कर सकते हैं, अप्लिकेशन कंट्रोल, 2100, 2414 अप्लिकेशन हैं, और इसमें कितना हैं, अल्मुस्स सेम हैं बट इसमें कुछ outdated applications भी है, जो आपके lab बाले firewall से outdated रहते हैं, उसमें आपके live नहीं रहते हैं, 2100, 146 और आपका यहां पर है, 414, even lab में जादा है, lab में जादा है, बट इसमें काफी outdated applications हो चुगी है, काफी ऐसा है कि एक ही चीज़ के दो applications बना रखे हैं, signatures बना रखे हैं, और इसके अंदर चीज़ें को customize कर रखा है, अगर मुझे ACT है, देखो ACT बस मेरे एक ही applications हो जाएगा काम, और अगर यहां पर मैं ACT सर्च करता हूं तो ACT यहां पर होगा भी नहीं, देखो ACT नहीं है, यहां dedicated ISP का जो ACT आता है, उसके लिए बना रखा है, तो there are so many things, performance SLA यहां पर कैसे हम बनाते हैं, देखो हमें आपके हमने क्या कर रखा है, एक online server है हमारा यह, onnit का, इस पर हमने latency हमने क्या लगा रखा है कि रूल बना रखा है कि यह किस से जाए आपका best link, पिंग और आपका इस से जाए, इंटरनेट जो टाटा का है, जीए और इन दोनों से इसकी traffic मूव हो, और इस लोकेशन पर चार ISP है, बढ़ हम चाहते हैं सिफ traffic इन दोनों से ही मूव हो, जीओ ने तो टाटा से, Google DNS देखो, यह चोटा सा ही firewall, वोले 61 नी firewall, वोले ज्यादा बढ़ा नहीं है, यहां पर देखो, सबसे important SD-WAN, SD-WAN में हमने से दो interface आड़ कर रहे हैं, एक और आड़ करना है, अगर इसको आड़ करना चाहँ तो कर सकते हो, क्योंकि यह अभी किसी भी policy में use नहीं हो रहा है, all through मेरे दो ISP यहां पर ऐसे हैं, जो use हो रहे हैं, वह यहां पर हम बना, हमने कहां पर use कर रहे हैं, उनको यहां पर देखो, मैं वही चीज़ दिखाना चाहा रहा हूं कि अगर पहले enable नहीं कर तो क्या problem आती देखो, आपको यहां पर लेकर आँ, तो यहां पर लिखता हूं, ताटा नहीं पर लिखता हूं, ताटा, ताटा नहीं पर ना, यहां पर देखो, यहां पर देखो, अगर यहां पर सिप टाटा होता, तो देखो, यह जो टनल्स है ना, यह, यह टनल के साथ हमें रूल्स भी बनाने होते हैं, आपको हर एक चीज डिलीट करना पड़ता है, और यह बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाती, तो SD-WAN इसलिए complex होता है, बस इसमें वही चोटी-मोटी चीज़े ध्यान देखनी है, जैसे जो मैंने बताया, कि आपको बस SD-WAN को कभी भी add करना है, तो firewall जब नहीं लेते हो, तो यह चीज तो आपको पहले से ही clear होना चाहिए, कि इसमें land interface तो add नहीं कर सकते हैं, कि कौन से interface को आप land में डालोगे, या कौन से port को land में use करोगे, आप सीधा इसमें add कर सकते हो, सीधा सीधा when, और when आपको defined रहता है, और अगर in future, लेट से अभी मेरे 2 महिने बाद, 3 महिने बाद मैंने एक और connection ले लिया, तो उस case में क्या करोगे, कोई दिक्कत नहीं है, वापस SD-WAN में आओ, और जैसी हो connection लोगे, तो किसी ने किसी port पर लगाओगे, तो उस port को पहले यहाँ पर add कर लो, उस port को पहले वैन इंट्रवेस तब आगे आपको आपको पॉलेसी बनाना है, उससे रिलेटेड या फिर बनाना है, ठीक है, यह होता है, आपका पूरा SD-WAN के अंदर यह सारा पूश रहता है, अब हम कल देखेंगे इसमें, पॉलेसी पहले देखेंगे, तब उसके बाद हम देज जाएं और अगर उसमें मुझे किसी कुछ पॉलेसी को अलाओ करना है, कुछ स्पेसिफिक यूजर को इंटरनेट देना है, किसी को नहीं देना, वह हम कैसे बनाएंगे, ठीक है, तो यह पॉलेसी के बारे में हम कल देखेंगे, ठीक है, पॉलेसी एंड सेक्यूरिटी प्रोफाइल MPLS और SD1 में एक मिनिट बता रहा है, एक आपको ऐसा करता हूँ, 48 के ऑफिशल डॉक्यमेंटेशन से ही बताता हूँ, तो बेसिकली एक तो प्राइस का फर्क आजाता है, और परफॉर्मेंस का फर्क आता है, जो सबसे वड़ा MPLS और इसके अंदे डिफरेंस है, कि एक तो प्राइस का और पर्फॉर्मेंस का, ठीक है, इसका प्राइस आपका लेस रहता है, और as compared to MPLS का हाई होता है, ठीक है, उसके बाद ये आपको MPLS में कुछ लेना है, MPLS में भी सिर्फ आप अपने WAN कनेक्टिविटी को अड़ कर सकते हो, यहां पे आपका SD-WAN के अंदर, आगे जैसे मैंने बताया, 6.2 के अंदर, कि आप हमारे वो भी आड़ कर सकते हो, VPN टनल भी आड़ कर सकते हो, उसके अलावा, security-wise और performance-wise, य security का माँ पर लूप हो लाता है, एक साइट है, मैं आपको देखता हूँ, रूप को, 48, sorry, 48, MPLS versus, अरे, एक्जाम देती है, आपने उसका, 40NET, 40NET का, 11-1, level 2 दे दो, यार, कोई प्रॉब्लम नहीं है, free of cost है, तो, आपका इसमें पूरा batch उसे साब से चल रहा है, आपका, अभी कोई dedicated, ऐसे कोई website नहीं है, सब हाँ, पर tutors जितने भी, सब यही prefer कर रहें, कि आप, अगर आपको कुछ पढ़ना वढ़ना है, तो route rally, या फिर network lesson से देख लो, और अगर slivers से related अगे कुछ issues है, तो भाई, की सीधा आप official site पर जाओ, Cisco के, एक link दिया है, इस link को read मारो पहले, इस link को read मारना तब मेरे से discuss कर लेंगे, कल इसके बारे में, समझ जाओगे, चीजे clear हो जाएंगे, क्योंकि advantage, disadvantage के लिए, आपको फिर MPLS पहले मुझे clear बताना पड़ेगा, तो वही चीजे, और MPLS अपने आप में एक अलग अलग दुनिया है, तो यहां से इस site से पढ़ना, मैंने chat box में डाला है, यह नहीं है, तो ऐसा करता हूँ, यह उठा के आपके note वाले उसमें भी डाल यह लिंक आप पढ़ना, ठीक है, और clear हो जाएंगे चीजे, नहीं होगा कि प्रॉब्लम आएगी तो कोई दिकरती कल discuss कर लेंगे, ठीक है, चालो, खालो, खालो, खालो,